हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको सभी विषयों का प्रैक्टिस सेट मिल जाएगा जो परीक्षा की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण है। तो चलिए देर न करते हुए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, क्लोरोमाइसिटिन का प्रयोग किस रोग के उपचार के लिए किया जाता है? तो इसका उत्तर जो हो जाएगा वह हो जाएगा टाइफाइड के उपचार के लिए। किसके उपचार के लिए? टाइफाइड के उपचार के लिए। ठीक है। पेलाग्रा नामक रोग किस विटामिन की कमी से होता है? तो जो पेलाग्रा नामक रोग होता है वह विटामिन बी फाइव की कमी से होता है। किसकी कमी से? विटामिन बी फाइव की कमी से पेलाग्रा रोग होता है। अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी के गुरुत्व से निकलने के लिए आवश्यक न्यूनतम प्रक्षेपण वेग कितना होता है? तो इसका न्यूनतम प्रक्षेपण वेग जो है वह 11.2 किलोमीटर प्रति सेकंड के हिसाब से होता है। कौन सा अम्ल दूध से दही बनने के दौरान बनता है? तो लैक्टिक अम्ल जो है वह दूध से दही बनने के दौरान बनता है। ठीक है। अगला क्वेश्चन है, फिटकरी गंदले पानी को किस प्रक्रिया द्वारा स्वच्छ करती है? तो फिटकरी जो है वह गंदले पानी को उपचयन द्वारा जो है उपचयन प्रक्रिया द्वारा स्वच्छ करती है। ठीक है। चंद्रयान फर्स्ट का प्रक्षेपण कहाँ से किया गया? तो चंद्रयान फर्स्ट का प्रक्षेपण जो है वह सतीश धवन प्रक्षेपण केंद्र श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश से किया गया था। ठीक है, कहाँ से किया गया था? सतीश धवन प्रक्षेपण केंद्र श्रीहरिकोटा, जो कि आंध्र प्रदेश में पड़ता है, वहां से किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर में किसकी मात्रा बढ़ जाने पर हृदय रोग होने का खतरा होता है? तो शरीर में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा बढ़ जाने पर हृदय रोग की का खतरा अधिक होता है। किस रोग का खतरा? हृदय रोग का खतरा। किसके बढ़ जाने पर? कोलेस्ट्रॉल के बढ़ जाने पर। ठीक है। चंद्रयान प्रथम को किस रॉकेट से प्रक्षेपित किया गया था? तो चंद्रयान प्रथम को P S L V C eleven से प्रक्षेपित किया गया था। ठीक है, कहाँ से किया गया था? तो यह भी हमने आपको बताया है कि सतीश धवन प्रक्षेपण केंद्र श्री हरिकोटा से किया गया था। अगला जो क्वेश्चन है वह है, आम की संकर प्रजाति एच उनतालीस जिसका गूदा लाल रंग का आकर्षक उच्च टी एस एस, अधिक कैरोटिनाइड्स, नियमित फलन स्वभाव, एंथ्रेक्नोज सहिष्णु एवं बौना पौधा स्वभाव के गुण रखने वाली नई संकर विकसित प्रजाति है, जो किन दो प्रजातियों का क्रॉस है? तो यह जो है क्रॉस मतलब दोनों जोड़, दोनों लोगों का मेल जो है, ठीक है। तो यह आम्रपाली और वनराज प्रजाति को मिला करके बनाई गई है, ठीक है। संकर मतलब ही होता है मिलान, ठीक है, दोनों लोग का मेल। अरहर की जी टी एच प्रथम संकर किस्म गुजरात राज्य के लिए पहचानित की गई है, जो C M S M S based hybrid पर आधारित है। किस पर आधारित है? C M S based hybrid पर आधारित है। सरसों यानी मस्टर्ड जिसे हम कहते हैं इंग्लिश में, की सी एम एस आधारित संकर प्रजाति अच्छी उपज वाली इकतीस प्रतिशत क्रांति किस्म से अधिक उपज देर बुआई दशाओं हेतु आर एन सी एम भरतपुर द्वारा नई विकसित की गई है। तो वह जो है R N R C H B पाँच सौ छः है। सूरजमुखी की एक नई संकर किस्म रबी एवं ग्रीष्म खेती हेतु देश के विभिन्न सरसों उत्पादक क्षेत्रों के लिए विकसित की गई है। तो यह जो है D R S H one sunflower है। कुसुम की प्रथम सी एम एस आधारित संकर प्रजाति देश के कुसुम उत्पादक क्षेत्रों के लिए नई विकसित की गई है, जो उकठा रोधी, माहू सहिष्णु, उच्च बीज उपज एवं चौदह परसेंट अधिक तेल उत्पादन में अधिक गुणों से भरपूर है। तो वह जो है एम आर एस ए पाँच सौ इक्कीस सनफ्लावर है। सोयाबीन की नई विकसित प्रजातियां हैं तो प्रताप सोया टू है जो कि उत्तर पूर्व दक्षिण क्षेत्रों हेतु है, तथा टी ए एम एस अट्ठानबे इक्कीस है जो कि महाराष्ट्र के विदर्भ रीजन हेतु है, ठीक है। नई विकसित प्रजातियां वसुंधरा डी एच एक सौ एक, G S ninety nine, G G eight, G G सोलह एवं टी जी अड़तीस बी रिलीज की गई। वह किस तिलहन फसल की है? तो वह जो है मूंगफली तिलहन फसल की है। प्याज यानी ओनियन की निर्यात एक्सपोर्ट हेतु प्रजातियां जो सितंबर से फरवरी में बुआई योग्य रहती हैं, किस रंग की है? तो यह जो है येलो ओनियन वेरिटाइस कलर की होती है।
त्रिवर के तहत विकसित किया गया है, जो अंडी उकठा, जड़ सड़न रोकने, अरहन मिर्च, तिली, दलहनों एवं लोबिया में प्रयोग किया जाता है। वह है तो वह जो है जैव कीटनाशी है। क्या है? जैव कीटनाशी। इंडियन फार्मिंग इंग्लिश मंथली, खेती यानी हिंदी मासिक, फल फूल हिंदी द्विमासिक, कृषि चयनिका हिंदी क्वार्टरनिका तथा इंडियन हॉर्टिकल्चर अंग्रेजी द्विमासिक पत्रिकाएं नियमित प्रकाशित की जाती हैं। तो यह जो है नई दिल्ली द्वारा नियमित प्रकाशित की जाती है। आई सी ए आर यानी Indian Council of Agriculture Research जो कि नई दिल्ली में पड़ता है, वहाँ से प्रकाशित की जाती है। जल के विद्युत अपघटन में कैथोड पर कौन सी गैस प्राप्त होती है? तो इससे हाइड्रोजन गैस प्राप्त होती है। नाइट्रोजन गैस लिटमस के प्रति कैसी होती है? तो नाइट्रोजन गैस जो है वह लिटमस के प्रति उदासीन यानी नेचुरल होती है। न्यूक्लियर रिएक्टर में नियंत्रक के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है? तो न्यूक्लियर रिएक्टर में नियंत्रक के रूप में कैडमियम की छड़ों का प्रयोग किया जाता है। एक जीवाणु का आकार एक माइक्रोन है। एक मीटर लंबाई में जीवाणुओं की संख्या कितनी होगी? तो जीवाणु की संख्या 106 मीटर होगी। कृतकार्य शून्य कब होता है? तो कृतकार्य शून्य जो है जब जल और विस्थापन परस्पर लंबवत दिशा में होते हैं तब यह शून्य होता है। एक स्वस्थ व्यक्ति की नाड़ी की गति सामान्यतः कितनी होती है? तो एक स्वस्थ व्यक्ति की नाड़ी की गति सामान्यतः सत्तर से अस्सी प्रति मिनट की गति से होती है। क्वाशियोरकर बीमारी खुराक में किसकी अत्यधिक कमी के कारण हो जाती है? तो यह जो है प्रोटीन की अत्यधिक कमी के कारण हो जाती है। पेनिसिलिन की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? तो पेनिसिलिन की खोज अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने की थी। किसने की थी? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने पेनिसिलिन की खोज की थी, जो कि शुगर रोग के लिए होती है।
हरे पौधों में पोटेशियम किस रूप में होता है? तो हरे पौधों में पोटेशियम पोटेशियम नाइट्रेट के रूप में होता है, जिसका रासायनिक सूत्र के एन ओ थ्री है। दो या दो से अधिक फसलों के बीजों का आपस में मिलाकर बोना, जिसमें कतार यानी पंक्ति, जिसे इंग्लिश में रो कहते हैं, अनुपात या लगाव दूरी ना हो कही जाती है, तो वह जो है मिश्रित सस्यन कही जाती है। क्या कही जाती है? मिश्रित सस्यन, जिसको इंग्लिश में मिक्स इंटरक्रॉपिंग कहते हैं। दो या दो से अधिक फसलों को बगैर बीज मिलाकर एक साथ उगाना, जिसमें फसलों का पंक्ति अनुपात रखा जाए, कहा जाता है, तो यह जो है सहफसली पद्धति कहा जाता है। दो या दो से अधिक फसलों को एक साथ उगाना, जिसमें विभिन्न पट्टियां काफ़ी दूरी पर या चौड़ी हों, लेकिन फसलें काफ़ी तंग हो और स्वतंत्र खेती की जाए और सस्यन दृष्टि से सह संबंध रखें, ऐसी सस्यन पद्धति कही जाती है। तो ऐसी सस्यन पद्धति पट्टीदार अंतः अंतःवर्तीसयन कही जाती है। किसी खड़ी फसल में कटाई से पूर्व एवं फूल आने के बाद आगामी फसल का रोपण करना जो रिले रेस का उल्टा हो और पहली फसल जमीन को दूसरी फसल हेतु छोड़ रही हो कहा जाता है, तो यह जो है रिले इंटरक्रॉपिंग कहा जाता है। अंतःवर्तीसयन पद्धति पर पद्धति में आदर्श यानी लेर या अंतर्राष्ट्रीय लेर मान होना चाहिए ताकि वह पद्धति लाभप्रद हो, तो वह जो है 1.4 अथवा इससे अधिक एल ई आर मान होता है। अगला जो क्वेश्चन है वह है आलू यानी केंद्रीय आलू अनुसंधान सी पी आर आई यानी सेंट्रल पोटैटो रिसर्च इंस्टीट्यूट का मुख्यालय यानी हेडक्वार्टर स्थित है। तो केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान का मुख्यालय शिमला में स्थित है, जो कि हिमाचल प्रदेश में पड़ता है। यह भी आपको याद रखना है। आलू के पौधे में तना अब्लिक पत्ती नेक्रोसिस रोग, जिसका प्रसार मध्य प्रदेश, राजस्थान व उत्तर प्रदेश में अधिकांशतः देखा जाता है, जिसका कारक वायरस है। वायरस क्या है? वायरस, सोलानम वायरस सिक्स है। आलू के तने एवं केंद्रों पर वाटी वाटी वृद्धि से वार्ट रोग पैदा हो जाता है, जिसका मुख्य कारक है, तो जिसका मुख्य कारक जो है संस्थेरियम इंडोबायोटिकम इसके प्रिक है। सरसों में क्लब रूट रोग का मुख्य कारक, तो सरसों में क्लब रूट रोग का मुख्य कारक जो है वह प्लास्मोडिफोरा ब्रैक्सिकिया वेरोनिन है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वह है इक्वारेजिया आयतन से एक अनुपात तीन का किस किस का मिश्रण होता है? तो यह जो है सांद्र नाइट्रिक एसिड और सांद्र हाइड्रोक्लोरिक एसिड का मिश्रण होता है। ईसीजी किस अंग की गतिविधियां प्रदर्शित करता है? तो ईसीजी जो है वह हृदय यानी हार्ट की गतिविधियां को प्रदर्शित करता है। एस्पिरिन का रासायनिक नाम क्या है? तो एस्पिरिन का रासायनिक नाम एसिटिल सैलिसिलिक एसिड है। क्या है? Acetyl salicylic acid. मोमबत्ती बनाने के लिए प्रयुक्त मोम रासायनिक दृष्टि से एक मिश्रण है, तो किसका मिश्रण है? एलिफैटिक और एरोमेटिक कार्ब हाइड्रोकार्बन का। ठीक है। लिटमस प्राप्त किया जाता है, तो लिटमस जो है लाइकेन में प्राप्त किया जाता है। प्रकृति में सबसे सशक्त बल, तो प्रकृति में सबसे सशक्त बल जो है वह नाभिकीय बल है, यानी न्यूक्लियर फोर्स। आपेक्षिक सिद्धांत के अनुसार कौन सदा एक समान रहता है? तो प्रकाश का वेग सदा एक समान रहता है। किसी उपग्रह से अंतरिक्ष यात्री द्वारा गिराई गई वस्तु उपग्रह की गति का अनुसरण करती रहती है। वर्णांध यानी कलर ब्लाइंड व्यक्ति कुछ रंगों के बीच भेद नहीं कर सकता है। भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र बी ए आर सी कहाँ स्थित है? तो भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र जो है वह ट्राम्बे मुंबई में स्थित है। कहाँ पर? ट्राम्बे एक जगह है मुंबई में, वहाँ पर स्थित है।
अगला जो क्वेश्चन है वह है, आलू के कंदों में हरापन अर्थात हरा रंग किस तत्व की उपस्थिति में पैदा हो जाता है? यदि वह खेत में पौधे की जड़ों से बाहर मिट्टी से निकल आए, वह जो है सोलेनिन तत्व से निकल आते हैं। प्याज में पीले रंग की उपस्थिति किस कारण देखी जाती है? तो प्याज में पीले रंग की उपस्थिति क्वेरसेटिन तत्व के कारण देखी जाती है। चने की हरी पत्तियों में खटास का कारण होता है। तो चने की पत्तियों में, जो चने की पत्तियों में, हरी पत्तियों में खटास कैनिन मैलिक ऑक्जेलिक एसिड की उपस्थिति के कारण देखी जाती है। तिलहनों के तेल में पीला रंग किसकी उपस्थिति से होता है? तो यह जो है कैरोटिनाइज्ड एलाइल आइसोथाइसेनेट तत्व के कारण होता है। हल्दी में पीले रंग की उपस्थिति क्या दर्शाती है? तो यह जो है कुरकुमिन तत्व बन जाना दर्शाती है। आंवले के फलों में कसैलापन स्वाद किस तत्व की उपस्थिति के कारण होता है? तो यह जो है टैनिन, इलेजिक, गैलिक और पॉलीफिनो फिनोल की उपस्थिति के कारण कसैलापन का स्वाद होता है। पपीते के फलों में पीले रंग का क्या कारण होता है? तो इसमें जो है कैरिकाजैंथिन पिगमेंट की उपस्थिति के कारण होता है। बेल के फलों में कड़वाहट का कारण होता है तो बेल के फलों में कड़वाहट का कारण मार्मेलोसिन तत्व की उपस्थिति होता है। करेला के फलों में कड़वाहट किस तत्व की उपस्थिति के कारण पैदा होता है? तो यह जो है मिमोड्रिकोसाइड या फिर ट्रेटासाइक्लिक ट्राइटरपाइन के कारण होता है। टमाटर के फलों में लाल रंग किस तत्व को दर्शाता है? तो यह जो है लाइकोपीन तत्व की उपस्थिति को दर्शाता है। बैक्टीरिया का प्रत्येक मिनट में दो गुना विकास होता है तथा एक घंटे में वह एक कप को भर देता है। आधे कप को भरने में कितना समय लगेगा? तो आधे कप को भरने में उनसठ मिनट का समय लगेगा। कितना समय लगेगा? उनसठ मिनट का समय लगेगा। थायरोक्सिन क्या है? तो यह जो है हार्मोन है। ओजोन परत कहाँ स्थित होती है? तो ओजोन परत जो है वह समताप मंडल में स्थित होती है, जिन्हें हम इंग्लिश में स्ट्रेटोस्फीयर कहते हैं।
टैमरिड यानी इमली में कौन सा अम्ल होता है? तो इसमें जो है टार्टेरिक अम्ल होता है। मानव शरीर में संक्रमण रोकने में सहायता करने वाला विटामिन है। तो मानव शरीर में संक्रमण रोकने में सहायता करने वाला विटामिन विटामिन ए है। प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम क्या है? तो प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम हाइड्रस कैल्शियम सल्फेट है, यानी इसका सूत्र जो हो जाएगा वह हो जाएगा C A S O four minus two H two O हो जाएगा। विटामिन ई का रासायनिक नाम क्या है? तो विटामिन ई का रासायनिक नाम टोकोफेरॉल है। क्या है? टोकोफेरॉल। फसलों के कीट नियंत्रण में हरे रंग का छोटा ततैया जो 200 प्रकार के नुकसानदेह कीटों को खाकर जीवित रहता है और नियंत्रित करता है, उसे कहा जाता है। तो उसको जो है ट्राइकोडर्मा कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक जैविक फफूंदनाशी जिसका प्रयोग बीजोपचार, भूमि उपचार तथा खड़ी फसलों पर पर्णीय छिड़काव में किया जाता है, घुलनशील पाउडर है, उसे कहते हैं। तो उसको जो है ट्राइकोगार्मा कहते हैं। एक जैविक रसायन जो कपास, चना, मटर, अरहर, सोयाबीन, मसूर, मूंग, उड़द, लोबिया, ग्वार आदि फसलों में लगने वाली सुंडियों को नियंत्रित करता है, उसे पुकारा जाता है। तो उसको जो है एनपीवी नाम से पुकारा जाता है, जिसका full form nuclear polyhedrosis virus है। एक फफूंद नाशक उत्पाद जो पौधों फसलों में लगने वाली फफूंदी को नियंत्रित करता है कहलाता है, तो वह जो है विवेरिया बेसियाना कहलाता है। एक बैक्टीरियल पेस्टिसाइड जो फसलों में विभिन्न प्रकार के छेद करने वाले, काट कर कुतर कर खाने वाले कीटों को मार देता है, उसे कहते हैं, तो उसको जो है बीटी कहते हैं। बीटी यानी बैसिलस गुरिनजिएसिस कहते हैं। ठीक है, बायोपेस्टिसाइड। एक ऐसा कृषि उपकरण यंत्र जिसमें मादा यानी फीमेल कीट को रखा जाता है और उसके द्वारा नर यानी मेल पतंगों को पॉलीथीन की थैली में फंसा कर नियंत्रित किया जाता है, उसे पुकारा जाता है, तो उसको जो है फेरोमोन ट्रैप नाम से पुकारा जाता है।
गलकंड रोग से मानव शरीर की कौन सी ग्रंथि बढ़ जाती है? तो गलकंड रोग से मानव शरीर की थायराइड ग्रंथि बढ़ जाती है। कौन सा कीट काला जार फैलाता है? तो सैंड फ्लाई जो है काला जार फैलाता है। धातु की एक वर्गाकार प्लेट में वृत्ताकार छेद किया जाता है। गर्म करने पर छेद में क्या परिवर्तन होगा? तो गर्म करने पर छेद में छेद जो है बढ़ जाएगा। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे कि हमारे वीडियो डालते ही आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए, thank you, जय हिंद, जय भारत।